Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. मेरा नाम डॉक्टर सलीम है और आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ खाने पीने की कुछ ऐसी चीज़ों के बारे में जो कि अगर आप इस्तेमाल करना शुरू कर देंगे तो इससे आपके शरीर के अंदर हड्डियों की कमज़ोरी, कैल्शियम की कमी, जोड़ों में और मांसपेशियों में दर्द होना और इस तरह की दूसरी प्रॉब्लम्स को आप काफ़ी हद तक ठीक कर सकते हैं। वीडियो में मैं आपको इन सभी चीज़ों के बारे में अलग-अलग तो बताऊंगा ही, लेकिन वीडियो के लास्ट में मैं आपको एक फार्मूला, एक नुस्खा भी बताऊंगा जो कि इन सभी चीज़ों को मिलाकर हमने बनाया है और इसको अगर आप इस्तेमाल करेंगे तो आपको रिजल्ट्स और भी ज़्यादा बढ़िया मिलेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के इस इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन सभी चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल से। दोस्तों, हड्डियों और जोड़ों के अंदर कमज़ोरी होने का एक सबसे बड़ा कारण होता है आपके अंदर कैल्शियम की डिफिशियंसी होना। हमारी बॉडी में जितना भी कैल्शियम पाया जाता है उसका करीब निन्यानवे परसेंट यानी 99% कैल्शियम सिर्फ और सिर्फ हमारी हड्डियों के अंदर और हमारे दांतों के अंदर होता है और बाकी बचा हुआ सिर्फ एक परसेंट हिस्सा ऐसा होता है जो कि हमारे ब्लड के अंदर सर्कुलेट करता है या फिर बॉडी के दूसरे ऑर्गन्स के अंदर जमा हो जाता है। लेकिन ऐसा नहीं है कि सिर्फ हड्डियों और जोड़ों पे ही इसका असर पड़ता है, बहुत सारे और दूसरे लक्षण भी ऐसे हैं जो कि कैल्शियम की डिफिशियंसी की वजह से आपके अंदर देखे जा सकते हैं। जब आपके अंदर कैल्शियम की कमी होती है तो उसकी वजह से बॉडी में बहुत ज़्यादा थकावट और कमज़ोरी आपको महसूस होती है। इसकी वजह से आपके स्किन ड्राई हो जाती है, आपको हेयर फॉल हो सकता है, आपका ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, कई बार आपका कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ जाता है और भी इसके अलावा बहुत सारे लक्षण हैं जो कि आपके अंदर कैल्शियम की डिफिशियंसी की वजह से देखे जाते हैं। दोस्तों, कैल्शियम हमारी बॉडी के अंदर बनता नहीं है। कैल्शियम को हम सिर्फ और सिर्फ अपनी डाइट के ज़रिए ही ले सकते हैं। जब भी calcium rich foods की बात आती है तो सबसे पहले जो जिक्र होता है वो होता है दूध का, यानी मिल्क का। मिल्क एक बहुत ही रिच सोर्स है कैल्शियम का और इसी वजह से अक्सर लोग कैल्शियम की कमी पूरा करने के लिए दूध लेने की सलाह देते हैं। लेकिन दूध के साथ आजकल के इस दौर में एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है और वो प्रॉब्लम ये है कि जब आप दूध लेते हैं तो आपको नहीं पता होता कि वो दूध असली है या नकली है या मिलावटी है। अगर मिलावटी है तो उसके अंदर पूरी मात्रा में आपको कैल्शियम नहीं मिलेगा और अगर वो नकली है यानी सिंथेटिक है, जो कि बहुत ही कॉमनली आजकल देखा जा रहा है, बहुत सारी बड़ी-बड़ी कंपनीज़ के ज़रिए भी इसकी सप्लाई की जा रही है, तो अगर ऐसा दूध सिंथेटिक वाला आप ले लेते हैं तो उससे आपको कैल्शियम मिलना तो दूर, उल्टे आपके लिए बहुत ज़्यादा नुकसानदेह हो सकता है क्योंकि इसमें कुछ बहुत ही ज़्यादा हानिकारक चीज़ें मिलाई जाती हैं। और इसीलिए आज के इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे फूड आइटम्स के बारे में बताने वाला हूँ जिनके अंदर कैल्शियम बहुत ही अच्छी मात्रा में पाया जाता है। दोस्तों, बॉडी में कैल्शियम की कमी को पूरा करने के लिए, अपनी हड्डियों को मजबूत बनाने के लिए और जोड़ों को मजबूत बनाने के लिए सबसे पहली चीज़ जो मैं आपको खाने की सलाह देता हूँ वो है बादाम यानी कि आमंड्स।
बादाम के अंदर कैल्शियम तो बहुत अच्छी क्वांटिटी में आपको मिलता ही है, इसके साथ साथ इसमें मैग्नीशियम भी मिलता है, जिंक भी मिलता है, कॉपर भी मिलता है और फॉस्फोरस भी मिलता है और इसके साथ साथ विटामिन के भी मिलता है। दोस्तों, मैग्नीशियम आपकी नसों को मजबूत बनाता है, जिंक आपकी इम्यूनिटी को इंक्रीज़ करता है और आपकी हड्डियों के लिए भी ज़रूरी होता है। फॉस्फोरस भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट mineral है जो कि आपकी हड्डियों के कॉम्प्लेक्स को बनाने के लिए ज़रूरी होता है और विटामिन के आपकी हड्डियों के अंदर कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए ज़रूरी होता है। तो आप कह सकते हैं कि न सिर्फ कैल्शियम बल्कि इसके साथ साथ और भी वो सभी ज़रूरी चीज़ें आपको बादाम के अंदर मिल जाती हैं जो कि आपके मस्कुलोस्केलेटल हेल्थ के लिए ज़रूरी होती हैं, यानी आपके हड्डियों के लिए, आपके जोड़ों के लिए और आपकी मांसपेशियों के लिए ज़रूरी होती हैं। बादाम अगर आप अकेले इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको रोज़ाना 10 से 12 बादाम भिगोने के बाद उसका छिलका उतार के सुबह सुबह खाली पेट ज़रूर खाने चाहिए। इसके अलावा आप बादाम का एक नुस्खा भी तैयार कर सकते हैं जो कि लास्ट में वीडियो के मैं आपको बताऊंगा। दोस्तों, आपकी हड्डियों और जोड़ों के लिए अखरोट भी बहुत ही ज़्यादा हेल्दी चीज़ है जिसको आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। अखरोट के अंदर मैग्नीज नाम का एक mineral बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में पाया जाता है जो कि आपकी हड्डियों के अंदर ऑस्टियोपोरोसिस होने के प्रोसेस को रोक देता है। यानी उम्र बढ़ने के साथ साथ जो आपकी हड्डियों के अंदर खोखलापन आना शुरू हो जाता है, कैल्शियम कम होने लगता है और आपकी हड्डियां आसानी से टूट जाती हैं, कमज़ोर हो जाती हैं, इस प्रोसेस को मैग्नीज रोक देता है। अखरोट के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड्स भी पाए जाते हैं जो कि आपकी बॉडी के अंदर सूजन और दर्द को कम करने का काम करते हैं और आपके जोड़ों के अंदर जो ग्रीस होता है यानी लुब्रिकेशन, चिकनाई होती है, उसको बढ़ाने का काम करते हैं। अगर आप अखरोट को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आप रोज़ाना चार से पाँच अखरोट की गिरी ले सकते हैं, उसको पानी में भिगो दीजिए रात को सोते समय और सुबह खाली पेट इसको अच्छी तरह से चबा चबा के आप खा लीजिए, इससे आपको काफ़ी अच्छा फ़ायदा मिलेगा। तीसरी चीज़ है तिल यानी सेसमे सीड्स। तिल के अंदर कैल्शियम तो बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में आपको मिलता ही है। इनफैक्ट तिल के अंदर करीब करीब दस गुना ज़्यादा क्वांटिटी में आपको कैल्शियम मिलता है अगर आप इसको दूध से कंपेयर करेंगे तो। एक बहुत ही बढ़िया चीज़ जो कि आपको तिल के अंदर मिलती है दोस्तों वो है सेसमिन। सेसमिन एक ऐसा कंपाउंड है, एक्टिव कंपाउंड है तिल के अंदर जो आपकी बॉडी के अंदर जॉइंट पेन को कम करने का काम करता है। और इसी वजह से अगर आपके जोड़ों में दर्द रहता है, हड्डियों में दर्द रहता है, तो आप तिल का तेल भी अपने उस पार्ट के ऊपर लोकली अप्लाई कर सकते हैं। इससे भी आपको काफ़ी अच्छा आराम मिलना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप इंटरनली तिल को इस्तेमाल करना चाहते हैं तो इसको आपको ख़ास तौर से सर्दियों में इस्तेमाल करना चाहिए। तो सर्दियों में अगर आप इसको इस्तेमाल करना चाहते हैं तो आपको एक टेबल स्पून काले तिल या सफ़ेद तिल ले लेने हैं और इनको हल्का सा आपको रोस्ट कर लेना है। रोस्ट करने के बाद आप चाहें तो इनको ग्राइंड करके फाँक सकते हैं या फिर इनको आप मुंह में डाल के चबा के भी अच्छी तरह से खा सकते हैं। Last but not the least, खशखाश यानी पॉपी सीड्स भी एक ऐसी चीज़ है जो कि आपकी बोन हेल्थ को इम्प्रूव करने का काम करते हैं। दोस्तों, खशखाश के अंदर एनाल्जेसिक प्रॉपर्टीज़ पाई जाती हैं जिसकी वजह से आपकी हड्डियों के अंदर और जोड़ों के अंदर दर्द को ये कम करने का काम करता है।
खसखस को जब आप खाना शुरू करेंगे तो उसकी वजह से आपकी बॉडी के अंदर कोलेजन नाम का एक प्रोटीन बढ़ना शुरू हो जाता है। तो अगर आप खसखस को रेगुलरली खाएंगे तो उससे आपकी बोन हेल्थ के साथ साथ आपकी जॉइंट हेल्थ भी इंप्रूव होती है और आपको दर्द में काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। दोस्तों, जैसा कि मैं आपको वीडियो में पहले ही बता चुका हूं कि इन चारों चीज़ों को आप अलग-अलग तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं और चाहें आप तो इसको एक नुस्खे की शक्ल में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब ये नुस्खा जो इन चारों चीज़ों को मिला के बनाना है वो किस तरह से बनता है, कौन-कौन सी चीज़ कितनी कितनी आपको लेनी है और किस तरह से आपको उसको खाना है, ये जानने से पहले दोस्तों मैं आपको एक कैल्शियम सप्लीमेंट के बारे में बताना चाहता हूँ। दोस्तों, मार्केट में वैसे तो बहुत सारे कैल्शियम सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं, लेकिन अक्सर मैं आपको एक ही कैल्शियम सप्लीमेंट सजेस्ट करता हूँ, रिकमेंड करता हूँ, और इस सप्लीमेंट का नाम है Nveda calcium magnesium zinc tablet. दोस्तों, ये जो सप्लीमेंट है एनवेदा का कैल्शियम सप्लीमेंट, इसको आपको रिकमेंड करने की एक ख़ास वजह है और वो ख़ास वजह यह है कि मार्केट में जितने भी कैल्शियम सप्लीमेंट्स अवेलेबल हैं, मार्केट में बिक रहे हैं, वो सब के सब आपको मोस्टली सिर्फ और सिर्फ कैल्शियम ही प्रोवाइड करते हैं। हद से हद कुछ एक सप्लीमेंट्स इसके आगे बढ़ते हैं और आपको विटामिन डी थ्री भी प्रोवाइड कर देते हैं, जो कि आपकी बॉडी के लिए ज़रूरी होता है। लेकिन दोस्तों, ये जो सप्लीमेंट है जिसके बारे में आज मैं आपके साथ बात कर रहा हूँ, एनवेदा का कैल्शियम सप्लीमेंट, इसके अंदर आपको कैल्शियम तो मिलता ही है, कैल्शियम के साथ साथ और भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो कि आपकी बोन हेल्थ के लिए और आपकी जॉइंट हेल्थ के लिए ज़रूरी होती हैं। सबसे पहले बात करते हैं कैल्शियम के बारे में। इस प्रोडक्ट के अंदर दोस्तों जो कैल्शियम आपको मिलता है वो कैल्शियम साइट्रेट की फॉर्म में मिलता है। कैल्शियम साइट्रेट कैल्शियम की वो फॉर्म है जो कि आपकी बॉडी में बहुत ही आसानी से एब्जॉर्ब हो जाती है और पूरी की पूरी क्वांटिटी में एब्जॉर्ब हो जाती है, वेस्ट नहीं होती है। इसके साथ साथ दूसरी चीज़ जो इसमें आपको मिल रही है वो है मैग्नीशियम। मैग्नीशियम की अगर मैं बात करूं तो मैग्नीशियम आपकी नसों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है और आपकी हड्डियों के लिए भी ज़रूरी होता है। इसके अलावा इसके अंदर आपको जिंक भी मिल रहा है। जिंक आपकी इम्यूनिटी के लिए बहुत ज़रूरी होता है और आपकी हड्डियों के लिए भी इंपॉर्टेंट होता है। इसके अंदर आपको विटामिन डी थ्री भी मिल रहा है। विटामिन डी थ्री आप सब लोग जानते ही हैं कि कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन के लिए एक मस्ट चीज़ है, बहुत ही ज़रूरी है, तो वो भी इसके अंदर आपको मिल जाएगा। और आखिरी चीज़ जो इसमें आपको मिलेगी वो है विटामिन बी ट्वेल्व। तो आप कह सकते हैं कि ये जो सप्लीमेंट है कैल्शियम का, ये ना सिर्फ कैल्शियम को आपकी पूरा करेगा बल्कि इसके साथ इसके साथ साथ और भी बहुत सारे ऐसे फ़ायदे हैं जो कि आपको इस सप्लीमेंट को यानी Nveda calcium magnesium zinc tablet को लेने से मिलने लगेंगे। इसकी जो डोज है वो भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। आपको स्टार्टिंग में एक या दो टैबलेट दिन में दो टाइम लेनी होती है। खाना खाने के बाद हमेशा इसको आप लीजिए। खाना खाने के करीब आधा घंटे बाद इसको आप ले लीजिए, चाहे सुबह में ले लीजिए चाहे दोपहर में, और एक टाइम आप इसको रात को ले लीजिए। इसके बारे में अगर आप और ज़्यादा जानना चाहते हैं या इसको परचेज़ करना चाहते हैं तो सभी लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पिन कमेंट में मिल जाएंगे, तो वहाँ से क्लिक करके इसके बारे में आप और ज़्यादा जान भी सकते हैं और इसको परचेज़ भी कर सकते हैं। चलिए वापस आते हैं अपने मेन टॉपिक पर और बात करते हैं उस नुस्खे के बारे में जो कि आज बताई गई चारों इंग्रेडिएंट्स की मदद से आपको बनाना है, जो कि आपकी बॉडी में कैल्शियम की कमी को पूरा करेगा। दोस्तों, इस नुस्खे को बनाने के लिए आपको पहले तीन चीज़ें लेनी है बराबर बराबर क्वांटिटी में। आपको बराबर क्वांटिटी में लेना है बादाम, उसी क्वांटिटी में आपको लेना है अखरोट की गिरी और उसी क्वांटिटी में आपको लेने हैं तिल। तिल आप चाहें तो काले भी ले सकते हैं, चाहे तो सफ़ेद भी ले सकते हैं।
फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए आपने 50 ग्राम बादाम लिए हैं तो आपको 50 ग्राम तिल लेने हैं और 50 ग्राम अखरोट की गिरी लेनी है। इन तीनों चीज़ों को आप अलग अलग एक मिक्सर ग्राइंडर में डाल के पीस लीजिए और इनको रख लीजिए। इसके बाद आपको क्या करना है, आपको खशखाश लेनी है। खशखाश आपको कितनी लेनी है? खशखाश आपको आधी क्वांटिटी में लेनी है, यानी जितनी क्वांटिटी में आपने ये चीज़ें ली थी, मान लीजिए 50-50 ग्राम आपने तीनों चीज़ें ली थी, तो 25 ग्राम आपको खशखाश लेनी है और इस खशखाश को भी आपको मिक्सर में डाल के अच्छी तरह से पीस लेना है। इन तीनों चारों चीज़ों को आप पीसने के बाद एक जगह मिक्स करिए अच्छी तरह से और उसको एक एयर टाइट कंटेनर के अंदर आप डाल के रख लीजिए, स्टोर कर लीजिए। इसको फ्रिज में स्टोर करने की ज़रूरत नहीं है, आप नॉर्मल टेम्परेचर पे इसको स्टोर कर सकते हैं। इसमें से आपको क्या करना है, एक टेबल स्पून ये पाउडर लेना है और एक ग्लास दूध के अंदर डाल के इसको आपको अच्छी तरह से बॉईल करना है। तब तक आपको बॉईल करना है जब तक कि अच्छी तरह से आपका दूध पक ना जाए। करीब चार पाँच बॉईल आप दीजिए, उसके बाद थोड़ा सिम पे रख दीजिए। एक गिलास दूध जब आपका करीब थ्री फोर्थ बजे यानी तीन चौथाई बचे तो इसको आप आग पे से निकाल लीजिए और इसको एक ग्लास के अंदर आप भर के रख लीजिए। जब हल्का सा ये थोड़ा ठंडा हो जाए तो इसके अंदर आप चाहें तो थोड़ा सा शहद मिला सकते हैं, नहीं तो आप चाहें तो टेस्ट के लिए इसके अंदर थोड़ी सी धागे वाली मिश्री भी मिला सकते हैं। अगर आप फीका पीना चाहते हैं तो आप फीका भी इसको पी सकते हैं। इस दूध को आपको रात को सोते समय इस्तेमाल करना है, दिन में इसको इस्तेमाल नहीं करना है, क्योंकि इसको पीने से हो सकता है आपको थोड़ी नींद अच्छे से आए, यानी थोड़ा ज़्यादा आए। अगर आप दिन में पियेंगे तो हो सकता है आपको थोड़ा ऐसा लगे कि मुझे नींद सी आ रही है, क्योंकि इसमें खशखाश भी डाली गई है। तो इसी वजह से रात को सोते समय आपको ये नुस्खा इस्तेमाल करना है। रोज़ाना अगर आप इसको इस्तेमाल करेंगे तो इससे आपकी हड्डियों के अंदर जो कैल्शियम की कमी है वो भी पूरी होने लगेगी, आपके जोड़ भी मजबूत होंगे, आपके जोड़ों के अंदर जो ग्रीस है वो भी इम्प्रूव होगा, आपकी नसें भी स्ट्रेंथन होंगी और आपकी ओवरऑल हेल्थ और वेलबींग और आपकी जो एनर्जी है बॉडी में वो भी इंक्रीज़ होने लगेगी। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई होगी और इस वीडियो से आपने कुछ ना कुछ नया ज़रूर सीखा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक कर दीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए और सभी के साथ शेयर करिए ताकि सब लोग इससे फ़ायदा उठा सके। चलिए इसी के साथ मैं डॉक्टर सलीम आपसे विदा लेता हूं इस वादे के साथ कि फिर मिलूंगा इसी चैनल पर एक बढ़िया सी वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, रोज़ कुछ ना कुछ नया सीखते रहिए ताकि आप रह सकें Healthy Hamesha.